Om shanti. आज तारीख है छब्बीस बारह दो हज़ार बीस। प्रातः मुरली Om shanti. बाप दादा madhuban। मीठे बच्चे बाबा आए हैं तुम्हें बेहद की जागीर देने। ऐसे मीठे बाबा को तुम प्यार से याद करो तो पावन बन जाएंगे। प्रश्न है, विनाश का समय जितना नज़दीक आता जाएगा उसकी निशानियाँ क्या होगी? उत्तर है, विनाश का समय नज़दीक होगा तो एक सबको मालूम पड़ता जाएगा कि हम बाबा आया हुआ है। दूसरा, अब नई दुनिया की स्थापना, पुरानी का विनाश होना है, बहुतों को साक्षात्कार भी होंगे। तीसरा, सन्यासियों राजाओं आदि को ज्ञान मिलेगा। जब सुनेंगे कि बेहद का बाबा आया है, वही सदगति देने वाला है, तो बहुत आएंगे। नंबर पाँच, अखबारों द्वारा अनेकों को संदेश मिलेगा। नंबर छः, तुम बच्चे आत्म अभिमानी बनते जाएंगे, एक बाप की ही याद में अतीन्द्रिय सुख में रहेंगे। मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। Om shanti. शुक्रिया बाबा आपका। धारणा के लिए मुख्य सार पहला पॉइंट, माला में पिरोने के लिए देही अभिमानी बन तीव्र वेग से याद की यात्रा करनी है। बाप के फरमान पर चलकर पावन बनना है। दूसरा पॉइंट, बाप का परिचय दे बहुतों को आप समान बनाने की सर्विस करनी है। यहाँ वन वाह में रहना है। अंतिम हाहाकार की सीन देखने के लिए महावीर बनना है। वरदान है, हर क्रम में फॉलो फादर कर स्नेह का रेस्पॉन्स देने वाले तीव्र पुरुषार्थी भाव। जिससे स्नेह होता है उसको ऑटोमेटिकली फॉलो करना होता है। सदा याद रहे कि ये कर्म जो कर रहे हैं ये फॉलो फादर है, अगर नहीं है तो स्टॉप कर दो। बाप को कॉपी करते बाप समान बनो। कॉपी करने के लिए जैसे कार्बन पेपर पर डालते हैं वैसे टेंशन का पेपर डालो तो कॉपी हो जाएगा, क्योंकि अभी ही तीव्र पुरुषार्थी बन समय को हर शक्ति से संपन्न बनाने का समय है। अगर समय समय को संपन्न नहीं कर सकते हो तो सहयोग लो, नहीं तो आगे चल टू लेट हो जाएगा। स्लोगन, संतुष्टता का फल प्रसन्नता है, प्रसन्नचित बनने से प्रश्न समाप्त हो जाते हैं। अच्छा, Om shanti. मीठे मीठे बाबा के बच्चे इस चैनल को लाइक करें, share करें, subscribe करें, Bell icon को press करें। अच्छा, फिर से Om shanti.